तरिश्टी और जी हां दृष्टी वो नाम जो कि आपको दिलाएगा सफलता UGC NET का एक्जैमिनेशन में और जैसे कि आज आज आपको पता है हमारी इंट्रोड़क्टरी क्लास है इंट्रोड़क्टरी इन दे सेंस कि आज हम बात करेंगे कि भई क्या कुछ हमारी स्टेटज रहेगी किस तरीके से हम अपनी क्लासिज को लेके चलेंगे हलका फुलका हम स्टेबस के वारे में भी जानेगे भई क्या कुछ हमारी यूनिट्स रहेगी किस तरीके से बिल करना है क्या हमारे एक पैटर्न रहेगा पढ़ने का और पढ़ाने का समझने का और समझाने का तो वहां से बढ़िया तो कुछ मिल ही नहीं सकता है तो वो रहेगे अपनी को इसके ओपर आप जाईए आपको सारी चुछे मिलेंगे स्लेवर्स के अगर हम बात करें तो यहां पर आप देख पा रहे हैं कि जो एक होता है हमारा जनल पेपर एक होता है हमारा सब्जेक्ट स्पेस जहां तक बात है एजुकेशन के जी हां मुझे लगता है कि जो एजुकेशन वाले है उनको एक बड़ा ही अच्छा प्रिविलेज मिला हुए बड़ी एक बड़ी एडवांटेज मिली हुई है उसकी बात करेंगे उसका जो सब्जेक्ट कोड है वो है नाइन आपको दिखा गया है इंगलिश में और हिंदी में ठीक है यह मैं आपके लिए ओल्रेडी डाउनलोड करके रखे हुए है मैंने तो सबसे पहले अगर हम समझें इसके स्लेवस को ठीक है तो सीधी से बाद है जो हिंदी बें रखा है इसका स्लेवस एजुकेशन का ठीक है वो कुछ इस तर के से दिखाए देता है आपके देखने के point of view से set कर देता हूँ ठीक है तो इसका जो pattern रहेगा वो आपको पताई भाई इसके अंदर क्या होती है दस units है हना total units कितनी है 10 units कितनी है भई 10 units ठीक है और आम तोर पर यह समझा जाता है कि भई 10 unit है और 100 number का paper है ठीक है जैसा कि हमारा UGC भी बोलता है कि भई 100 number का है तो जो weightage रहेगी वो हर unit की 10 question या 10 number की जो weightage रहने वाली है ठीक है लेकिन क्या ऐसा सच में है ऐसा होता नहीं कि हर उसमें से हमारे 10 question है ठीक है ऐसा होता नहीं है वो थोड़ा वही कोई dominate कर जाती है चीजे कुछ नहीं करती है वो हम सारी बाते discuss करेंगे लेकिन हाँ फिलाल यह समझने की बात है कि इसके जो total units है वो क्या है 10 है ठीक है और अगर मैं बात करूँ particularly अपने education की तो education में एक बहुत बड़ा एक benefit य है कि यहां पर हमें हर चीज के बारे में पढ़ते को मिलता है यह नहीं कि हमारी जो masters है ठीक है वह education में ही है लेकिन उसके अंतरगत हमने कई सारे ऐसे subjects को पढ़ा है जो कि हमारे लिए useful होते because we are the teacher of teachers हना हम क्या है भई अध्यापकों के अध्यापक है सीधी सी बात है हम जब college में जाते है assistant professor बनके ठीक है तम भी वहाँ पर हम क्या रहते हैं इनको पढ़ाते हैं उन्हीं को पढ़ाते हैं जो आगे जाके अध्यापक बनने वाले हैं ठीक है तो भाई हमें जिन जिन चीजों का पता होना चाहिए वो सारी चीज़े देखते हैं हमें पता होना चाहिए भाई philosophy का ठीक है philosophy मतलब दर्शन कि भाई लोगों की अलग अलग सोच क्या क्या होते हैं हर एक की सोच का पता होना चाहिए बिलकुल सही बात है ठीक है including Indian and Western philosophy ठीक है सभी का पता होना चाहिए देखे इसके अंदर का था हम philosophy को पढ़ते है sociology को पढ़ते है economics को पढ़ते है management को पढ़ते है psychology को पढ़ते है research को पढ़ते है सब कुछ क्या नहीं पढ़ते है ठीक है that's why मैं यह कह रहा हूँ कि यह जो units है यह बहुत ही सोच समझ के बहुत ही अच्छे तरीके से design की गई है हमें इनकों पर कारिया करना है ठीक है अब जो units है मैं थोड़ा सा English में ले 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 जाती है और particularly अगर मैं बात कुई है terms की ठीक है उसको हम English में समझे तो competitively ज्यादा अच्छा रहते है ठीक है जैसे कि मैं इसको देखी रहता है इन्होंने क्या दिया है यहां पर भई दिखाता हूं आपको कई बार blender कर देते हैं ठीक है तो मुझे लगा कि भई यह न चीज है थोड़ा सा हमें समझनी चाहिए दोनों भाशाओं में ठीक है चले आ जाएगा कोई नहीं मैं दिखाता हूं इसमें इन्होंने MOOC लिख रखा है MOOC ठीक है तो चले दिखाता हूं अगर यह देखे हैं हम इंग्लिश में इस लेपस को देखते हैं यहां पे तो पहले तो हम यूणिट्स देख लेतें कुटसी कुटसी है ठीक है यह जो पहली हमारी यूडिट है इसमें आप क्या पाएंगे इसमें हम पाते हैं कि इसके अंदर हमारी philosophy और sociology ठीक है यह दोनों की दोनों चीज़े आ जाती है ठीक है मतलब दर्शन शास्त्र और समाज शास्त्र यह दोनों ही आ जातें किसके प्रस्पेक्टिव में क्योंकि हमारा अल्टीमेटली हमारा जो भी रहे चाहे रिसर्च हो चाहे साइकोलजी हो चाहे मेरेजमेंट हो वो सब कुछ रिलेटिन रहेगा किससे एजुकेशन से ही ठीक है तो यहां पर हमारा philosophy रहेगा देखे जैसे कि यहां पर दिया गया भाई इंडियन स्कूल्स ओ फिलोसोफी ना कंट्रीबिशन किसका दिया गया है इंडियन स्कूल्स ओ फिलोसोफी ठीक है पर इसके औपर इसलाम के ओपर । घीक है इस Islam, L है भई, ठीक है, तो यह अलग-लग जो है, Schools of Philosophy है, ठीक है, उनके बारे में हमें जानना है, ठीक है, तो यह है, फिर उसके बाद में यहाँ पर क्या आ गया, Western आ गया, यह क्या था, यह Indian Schools थे, यह क्या आ गया भई, Western Schools आ गया, Western Schools में हम Idealism, Realism, Pragmatism, Naturalism, ठीक है, यह वाले औ और इनके उपर में बता रहा हूँ यहाँ पर जैसे सांख्या है ठीक है इसके उपर बहुत प्रशन बनते है हर बार प्रशन बनते हैं ठीक है या जो भी यह हमारी है यह पहली जो यूनिट है आप यह मान के चलिए कि इसके उपर क्म से कम 12 से 15 question तो आएंगे ही आएंगे पहली unit की बात कर रहा हूँ मैं इस A section की बात नहीं कर रहा हूँ मतलब पहली जो unit है unit 1 जो है इसमें कम से कम 12 से 15 question बनेगे ही बनेगे which means यह बहुत बहुत ज़्यादा important unit है ठीक है तो भई इस तरीके से हमें समझना वेस्टन आ गया इंडियन आ गया ठीक है after that अगर हम थोड़ा सा ओर आगे चलते हैं यहाँ पे देखे sociology आ गया approaches to sociology of education देखे हम आज ज़्यादा detail में ने जाएं क्योंकि detail में जाने के लिए हम तब जाएंगे जब हम एक एको पकड़ेंगे जैसे कि हम शुरुवात करेंगे किस से unit 1 से ही करेंगे और वहाँ पर हम बात करेंगे भई Indian philosophy की या इंगिन schools of philosophy की हम बात करेंगे तो वहाँ पर एक एक को समझेंगे और जो हमारा pattern रहेगा pattern भी यह रहेगा क्या कि जैसे हम सांख्या को success पा दी है कोई exam हमें crack करना है तो उसके लिए दो ही चीजे होती है कौनसी कौनसी भई एक चीज है क्या theory ठीक है जी एक चीज क्या है भई theory and second thing क्या है उसके questions और questions भी अगर हम लेके चले PYQs ठीक है plus में हम अगर कहें कि भई जो expected questions कि ये तो PYQs है लेकिन ऐसे questions भी आ सकते हैं तो हमारा जो pattern रहेगा वो यही रहेगा हम एक चीज को पढ़ेगे theory को पढ़ेगे और उससे related जो question आ है मालनों हमने दो line नहीं पढ़ी लेकिन उन दो line नों से related यह दि कोई question बना है तो हम उसके तुरंत बाद उन प्रशनों को करेंगे उसके बाद भी अगली line को पकड़ेंगे ताकि हमें साथ के साथ ये पता चलता रहे कि इन प्रशनों को पूछा कैसे जाता है और हमें वो जो concept हमने अभी पढ़ा है वो question के point of view से भी और ज्यादा बेहतरीन तरीके से हमें समझ में आसके ठीक है तो यही हमारा pattern रहेगा हम questions plus theories इकठे करेंगे हाँ end में हम क्या कर सकते हैं जब syllabus complete हो जाए उसके बाद में हम जो है या फिर बीच बीच में भी आपकी demand के according हम क्या कर सकते है complete जो हमारा paper होता है हाँ वो भी हम साथ के साथ कर सकते हैं लेकिन हाँ अगर हम इस तरीके हैं चीजों को समझेगे कि भी theory कर रहे है प्लस भी उसके लेटर देखें मान लेजे मैंने एक चीज कराए मान के चलते हैं कि हमने बात कि आप रोजी जो आफ साइकोलजी symbolic interaction या structural functionalism की ठीक है या conflict theory की चलिए मान लेजे हमने conflict theory के बारे में पढ़ा ठीक है मैंने आपको बताए कि क्या होती conflict theory ठीक है उसके तुरंट बाद में अगर हम यह कर लेता ना कि देखे भई इस में year में इसके उपर इस तरीके से परशन बना है और आप स्वेम अपने आप से परशनों को देखे अच्छा अच्छा है यह बात तो अभी अभी बताए इस तरीके से तो भई यह इससे connected होना चाहिए तो वो चीज़े हम और ज्यादा बेहतरी तरीके समझ पाएंगे और यही हमारा pattern रहने वाला है throughout the whole slaybers तो भई यह सारी चीज़े हम करेंगे इसके अंदर यह ज्यादा detail में अभी इसलिए नहीं जा रहा हूँ क्योंकि detail में अगर जाएगे न तो हमें लगे है कि भई बहुत बड़ा पहार है ठीक है लेकिन अगर हम एक एक पत्थर को देखना शुरू करेंगे बहुत उचाई पर जाना है जाना उचाई पर है फस्ट यूनिट इसमें टोटल चार अटोपीक और इन सारों में से दो हैं हमारे philosophy के इंडियन और वेस्टन ठीक है और दो हैं हमारे कहां से socialization से socialization है और इन में देखिए हमारे thinkers भी आ जाते हैं ठीक है इसी में क्या आगे भाई हमारे thinkers कर्स भी आ जाते हैं तो वो है ठीक है उसके बाद में हाँ जिद्दू कृष्ण मूर्थी भी है ठीक है और तीन हमारे क्या दिये गए है रíलोसफिर्स भी दिये ग़या है जाना प sûरा पाउलो फ्रेर्ली के बारे में तंके बारे में हम ने अलग लग भाओ जो इनके बारे में भी है हना socialism है हना secularism है तिस लिबर्टी क्या स्वारी चीज़े है मतलब यह सारी चीज़े हैं हमें social aspects से socialization के aspects से चाले जो को हमें समझना पड़ेगा ठीक है यह क्या है हमारी first unit है चलिए मैं एक बार पे जो हमारी second unit आती है वो आ जाती है हमारी history of education हाना history politics and economics of education या सीधी सीधे शब्दों में बात करें ना कि भई जो आज हमारा education का structure है वो कैसे evolve हुआ है वो सारी चीज़े आ जाएंगी इस पर ठीक है जैसे history में आगे तो हमारे सारे committees commissions हाना जो हमारे जितने भी reports वगारा सब कुछ आ गया वो इसके अंतरगत आ जाए ठीक है जी कि भई teacher education secondary education commission 1953 उसके बाद है कोठारी आयोग आ गया अपना NEP आ गया NEP 2020 भी इसके ओपर impact डालेगा ठीक है उसके बाद है अपना यह आ गया NCF आ गया नेशनल डॉलिज कमीशन आ गया 2007 यश्पाल कमीटर मतलब यह सारी चीज़ों अभी हम इसके डिटेल में नहीं जा रहे है क्योंकि हमें धीरे धीरे चीज़ों को समझे रहे हैं कि मैं बस ही बताना चाहरू कि जो हमारे second unit है वो क्या रहें कि पहली बात history of education ठीक है politics politics की जग क्या कुछ relation है वही किस तरीके से हमारी जो policies है जैसे अभी आए अपना NEPI 2020 किस तरीके से impact डालता है education के उपर impact तो डालेगा है डालेगा सारे instruction बदल जाएगा ठीक है उसके बाद में economics of education ठीक है economics of education किस तरीके से किस चीज़ का क्या impact पढ़ता है economics तो सबसे ज़्यादा ठीक है micro and macro levels के उपर हर चीज के लेवल पर हम इस चीज को देखना है and relationship आया politics and education perspectives of politics जो भी है ठीक है यह सारी चीज़ें हम इसके अंदर पढ़ने वाले हैं ठीक है after that the third unit दो तीसरी unit है ना अभी तक हमने क्या किया अभी तक हमने philosophy देखी sociology देखी उसके बाद भी हमने उसकी history को देखा history को हमने समझा politics and economics के perspective से ठीक है after that यह जो third unit है अपनी third unit आ जाएगी किस से related अपनी psychology से और इसमें आप यह पाएंगे कि शुरुवात में मतलब कुछ साल पहले तक इसको बहुत weightage दी जाती थी learner and learning processes ठीक है unit third जो है इसको बहुत मतलब दिया जाता था वही की weightage दी जाती थी कि यहां से काफी pressure मनते थे लेकिन अब आज कल के अगर बात करें क्योंकि यह हमारा जो exam है क्योंकि यह जो हमारा exam है यह किसके लिए है education के लिए that's why इसको अभी जो है आज कल जो है comparatively come greatest दी जाती है ठीक है अब इसमें देखे क्या कुछ आ जाता growth and development यह वो चीजे जो हमने मतलब पढ़ी हुई है थोड़ी interesting सी होती है हमारे की हुई चीजे होती है ठीक है concept and principles, cognitive processes, cognitive development देखे प्याजे की बात कर रहे है यह आप पर personality की बात कर रहे है तो आपने पढ़ा होगा भई सिंग्मिन फ्रायर को पढ़ा होगा आपने ठीक है फ्रायर है intelligence from unitary to multiple, unitary theory जो अपने अप क्या बोलते है बिने ने दिया, multiple theory, theory of multiple intelligence, gardener ने दिया, वहां से वहां तक कि सारी चीजे मतलब यह सारी चीजे में दी गए स्टरंबग, gardener का, problem solving, critical thinking, metacognition, यह सारी चीजे इसके अंदर दी गई है ठीक है इसके भी चारी section रहेंगे, क्या कुछ है भई, theories of learning, learning के उपर भी question बनते हैं, लेकिन आज कल comparatively कम हो गया, उसके बाद में guidance and counselling, यह हमारी जो रहेगी, हाला कि यह learning से related नहीं है, ठीक है, लेकिन हाँ, फिर भी यह guidance and counselling इसका ही part बनाया गया है, ठीक है, times of counselling कौन सी कौन सी है, क्या difference है, guidance counselling में है, यह सारी चीज़ें जो है, हाला, वो इसके अंतरगत दी गई है, ठीक है, चलिए, अब देखिए, एक चीज़ को यहाँ पे आपको एक pattern को समझने है, मैं कहूंगा unit 2, 4 and 7, यह unit जो है न, यह बहुत ही ज्यादा important है, और तीनों की तीनों के आहाँ है, क्योंकि second unit में हमने क्या देखा था, history को देखा था, किस की history को, education की history को, हाना, history को देखा था कि किस तरीके से इवोल हुई है आस तक, उसके बाद में जैसे हम आते है, पोर्त में तो आप पाएंगे teacher education, again आप यह पाएंगे कि यहाँ पर फिर से, जो हमारी agencies है, हाना, उ yes, meaning and nature and scope of teacher education, types of teacher education program, structure of teacher education, NCRT क्या है, ठीक है, NCT क्या है, यह सारी चीज़े, हाना, प्री सर्विस टीचर, तो expository, collaborative, experiential learning, यह सारी मतलब जो चीज़े हम पढ़ाते हैं, और again, मैं यह को हुआ कि हमारे पास एक privilege है, हमारे पास एक advantage बनती है, कि यही सारी चीज़े आपको जो हमारी तीर यूनिट्स होते हैं, पेपर बन में, वहां पर भी देखने को मिलेगी, तो हमारे लिए education जो कर रहे हैं, उनके लिए एक बड़ी advantage रहती है, कि वहां की जो तीर यूनिट्स है, वो यहां से ही cover हो जाती है, ठीक है, तो आप मानके जले कि हमारे लिए पढ़न है धंग से तो हमारे तीर यूनिट्स होते हैं, अल्टिमेटली बनना सब को शिक्षक ही और हम शिक्षक बनने के ही लिए पढ़ रहे हैं, हम वही बनने जो शिक्षकों को पढ़ाएंगे, तो automatically वो चीजे सारी इसके अंतरगत आ जाती है, ठीक है, तो भई और इसके अंदर कुछ कारिया रहेंगे, कैसे, क्या कुछ है, सब कुछ रहने वाला है, इसके भी वही क्या है, अपने चार सेक्षन रहेंगे, वह सारी चीज़ी ही है, और यहाँ पर देखें, हाला कि दिया गया है, ICT इंटिग्रेशन, ठीक है, किसके point of view से, teaching के point of view से, लेकिन इसका एक अ बात करें, साथ के साथ एक बार देखें देते हैं, ठीक है, जैसे कि यह है अपना, teacher education का है, तो अगर हम जाते है, paper one में, ठीक है, तो paper one में अगर हम बात करें, तो आप पाएंगे, कि जो सबसे पहली हमारी unit है, teaching aptitude, हाँ, जो मैं कहना था है, कि MOOC लिखा हुआ है, ठीक है, तो फिर यहां पर मिलेगा, हिंदी में कहां कर देते, थोड़ी सी गड़बडियां कर देते, ठीक है, वो जैसे यह है, कहां लिखा है, मूक्स, हाँ, तो ऐसे है, इसलिए में कर रहा है, तो फिर थोड़ा सा English में, अगर हम syllabus को, at least English में देखें, तो ज्यादा अच्छा रहे बाकि हम, वो bilingual चलेगा, दोनों में ऐसी को issue नहीं है, ठीक है, तो यह क्या है, teaching aptitude में हमारे है, सारी वही चीज़े cover कर रहे है, जो हमने अभी उसमें देखा था, ठीक है, teaching system, मतलब अगर वो कर लिया, तो यह अपने आप ही हो जाएगा, अब देखें, यहां पर क्या है, research apt aptitude है, पेपरवन दिखा रहा हूँ भी माँ को, इसमें क्या है, research aptitude है, और वहाँ पर भी हमें क्या मिलेगा, research ही देखने को मिलेगा, ठीक है, चलते है, teacher education के बारे में हमने देखा, उसके बाद में, एक क्या हैगा, curriculum studies, curriculum के बारे में, क्या कुछ है curriculum, किस तरीके से develop होता है, कौन से कौन से अलग अलग ताइप से curriculum के, वो सारी चीजे इसके अंतरगात हमें मिलने वाली है, करने वाले हैं हम, ठीक है, और लिटरली बता रहा हो, बहुत ही बढ़िया syllabus है, अगर आपने इस syllabus को अच्छे से किया, तो मैं लिटरली बता रहा हो, कि आपकी जो master's है, जो कर रहे हैं, यहां में education कर रहे हैं, वो सफल होगी यह करने के बाद ही आपको बता है, ठीक है, तो चलिए भई, यह हैं लग लग curriculum design के, तो यह मतलब कोई बहुत बड़ी बात रही है, काफी सारे चीजे हैं इसके अंदर, लेकिन हम अच्छे से करेंगे इन सभी को, ठीक है, यह हमारा पूरा का पूरा क्या है, curriculum से related है, और यह आगया जी हमारा research in education, जैसे कि मैंने परवन में दिखाया था, यहां पे आपको, यह रहा भई, research chapter 2, क्योंकि देखें भई, अगर आप बनना चाहते हैं assistant professor, ठीक है, तो भई, आपको research तो कर रही पड़ेगी, event में भी appearing में हैं, तो कहने का मुद्दा हैं कि यहां पर असल में आपका यह देखा जाता है, आप research के बारे में कितना जानते हैं, आपके बंदर क्या aptitude है, आप research को किस तरीके से देखते हैं, जीजोंको आप कैसे deal कर सकते हैं, क्योंकि आपकी जो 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 स्टेटस है, वो के मुश्किल लगते हैं, लेकिन यकीन मानिए, यह बहुत ही आसान जेज़ों होती है, तो स्टेटस का भी portion रहता है, और स्टेटस में आप मानिए, कि जिसको बेस्तिक mathematics आता है, और जो सीखना चाहता है, mathematics नहीं, मतलब जिसको लगता है कि हाँ, मुझे स्टेटस सीखना च ठीक है, उसके मान quantitative, qualitative है, fundamental applied जो भी है, ठीक है, action research, यह सारी चीज़ें दी है, ठीक है, उसके बाद में variables के उपर आगया अगला जो अपना part बना, ठीक है, वो क्या आगया, variables के उपर जो भी, अलग-लग, dependent, independent, intervening, variables जो होते हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें आगे, directional, directional, यह hypothesis की बाद चल रही है, ठीक है, जो अलग-लग hypothesis आगया, अपना sampling आगया, ठीक है, मतले है, सारा research से related है, लेकिन literally बता रहा हूँ, यह बहुत ही आसान चीज़ें होती है, अगर समझ के किया जाए, तो, कोई बहुत बड़ी बात नी होती है, ठीक है, यह क्या कुछ किसकी भई, quality होती है, यह बहुत ज़्यादा important है, मैं आपको बता रहा हूँ कि आज के time पे, आज के time पे यदि सबसे ज़्यादा प्रशन किसी topic से पूछे जा रहे हैं, या किसी unit से पूछे जा रहे हैं, वो unit है यह, research, ठीक है, यह बहुत ज़्यादा important है, आपके examination point of view से, और जी हाँ आपके future point of view से, या भई, आपका जो, मैं कोगा, profession है, उसके point of view से भी यह, बहुत बहुत ज़्यादा important topic रहेगा, ठीक है, तो आपको इसको क्या करना है, सोच समझ के, बड़े अच्छे से सीख के चलेंगे, हो सकता है, हमारे इसमें थोड़ा time ज्यादा लग जाए इस unit में लेकिन हम इसको बड़े अच्छे से समझ के चलेंगे, और to the point चीजों को समझेंगे, और मेरा तरीका भी यही रहता है, कि मैं बस जो, हलाकि आज तो हम कुछ पढ़ नहीं रहे हैं, सीख नहीं रहे हैं, आखिरकार इसमें है क्या, और वो भी बिना बहुत ज्यादा detail में ज मुझें के जैसे Google अर्थ होता है दूर से देखता और फिर धीरे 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 पास से आता है, ठीके, तो अभी हम सबसे ज्यादा दूर से अभी इन चीजों को देख रहे हैं, ठीके, बाकी धीरे धीरे चीजों के अंदर जाना है, समझना है, और जैसा कि मैंने कहा कि अब त रिसर्च डिजाइन्स बगरा है, ये सारी चीज़े है, ठीके, और इसी में जो मैंने कहा, आपको कि भई आ जाएगा, स्टेट्स का ही पार्ट आ जाएगा, तो वो भी हमें लेके चलना है, करके चलना है, ठीके, चलिए जी, अब आ जाते ये बात भई क्या, पैड़ागोजी आया था जिसमें, सोरी हिस्ट्री आया था जिसमें और एकोनोमिक्स आया था, ठीक है, यूरिट सेकेंड, यूरिट पोर, पीचर एजुकेशन की जो बारे में जिसमें हमने जाना, ठीक है, एड़ यूनिट सेवन, दिस वत, ये तीनों क्या है, ये इंटर connected है, इंटर इलेटेड है, तो इसमें आप देखें कि भी पैड़ागोजी, सीदी सी बाद है भाई पढ़ाएं कैसे, पैड़ागोजी is nothing but how to teach, हना teaching, हना या भी education, सीदी सी बाद करें तो, हना किसको पढ़ाना, पैड़ा, पैड़ा भी छोटा बच्चा, बालब को पढ़ा जिसको हम कहते हैं, एंडरागोजी, एंडरागोजी मतलब जो बड़े बच्चों को पढ़ाते हैं, लेकिन उससे पहले आपको पैड़ागोजी भी पढ़ दी पढ़ेगी, उससे पहले आपको पैड़ागोजी पढ़ दी पढ़ेगी, उसके बाद में आप एंडरागोजी पर जाएंगे ठीक है एंड असेस्मेंट और असेस्मेंट को भी इसी में ले दिया गया है आकलन कहले जिए मुल्यांतन कहले जिए evaluation तो उसको जो है इसी के अंतरगत सारी चीज़े आ जाएंगी तो पैड़ागोजी में अगर हम बात करें तो पैड़ागोजी पैड़ागोज जाएंगर मोदल से पाड़ागोजी के प्राइट उफ्यू से त्योरी ऊपर दिया है उसके बाद में अपना शूल हो जाता है अक्स्मेंट अशेस्मेंट में आपको क्या करना भाई ब्लूम टैक्सोनोमी को करना है बड़े अच्छे तरीके से डिटेल में करना है यह नि कि वह तीन डूमेंस दे दिये को अग्रिटिव एफेक्टिव नहीं डिटेल भी अपड़ेगा उसकी क्रेक्टरिस्टिक को समझ के करना पड़े अब यह वाली जो है यह वाली भाई बहुत ज्यादा इंपोटेंट है एट जो आगया अपना है टेक्नोलोजी इन एजुकेशन टेक्नोलोजी जैसे कि मैंने आपको दिखाया था पेपर वन में पेपर वन में क्या था रिसर्च अप्टिटूड अभी है हमने देखा थोड देर पहले उसके बाद में यहाँ पर क्या है एक यूरिट बनती है अपनी यह वाली कि यह रही है हना आई-सी-टी इनफ़्र्मेशनर और कम्रीकेशन टेक्नोलोजी अब यहाँ पर भी आपको इस यूरिट के अगर करना है तो वह वही से ही कवर हो जाते हैं कहां से यहां स टेकनोलोजी इडि और ओर ओर अब इसके अंदर आप देख पारें कि फ़ई E.T. आ गया अपना Educational Technology आगया ठीक है यहाँ पर और यहाँ पर क्या आ गया? I.C.T. आ गया Information and Communication Technology ठीक है और यहाँ पर जो लेवल रहे गा वो उसके लेवल से कहीं ना कहीं higher level रहने वाला जो हमने paperman में देखा तो वो तो सब के लिए common है अब ही हमें यहां पर क्या करना है यहां पर हमें एक educationist के point of view से हमें उस लेवल पर चलना पड़ेगा जो कि उससे higher level रहेगा तो उसको cover करेगा ठीक है तो भई यहां पर क्या है भई है फोर्मल नोर्फोर्मल डिस्टेंस लर देंगे और यह वाली चीज़ें चलेंगे उसके बाद में भई है अपने सारा constructivist जो है behaviorist theories है तो यह आपको बार बार आते लग रहें लेकिन आपको यह देखना है कि भाई यह जो हमारी अलगले जो theories उनका हम यूज यह किस परकार से करते हैं educational technology इंका प्रियोग करके हम इनको कैसे सिखा सकते हैं कैसे पढ़ा सकते हैं यह सारी बाते रहने वाली है इस यूनित पर ठिक है तो यह बढ़ी है अच्छी यूनित रहेंगी अपनी इटी की क्योंकि इसमें हमें काफी कुछ नई चीज़े सीखने को मुलेगी from ICT point of view as well as technology point of view ठीक है उसके बाद में यह देखिए अलग लग models है मोडल में एडी मोडल है शोर मेडल है डिक इनकरी मोडल है तो तो सारी जो है मोडल है अब गैगने के हम hierarchy पढ़ते हैं लेकिन इसमें हम क्या पढ़ें के लेकिन यहां पर क्या है nine events of instruction है न कि इस्ट्रक्शन के जो nine events भी दिये हैं किसने गएने तो यहां पर यह बड़ा अच्छा ही वो है इंट्रेस्टिंग चीज रहेंगी इसको देखके घबरानी के आवशक्ता नहीं कि आई सीटी है कंप्यूटर आता है नहीं आता है ऐसा कुछ इसमें बहुत भारी चीज नहीं है वही सारी चीज़ें रहेंगी लेकिन हमारे एजूकेशन के पॉइंट व्यू से रहेंगी ठीक हमें बच्चोक के साथ में सच में ही जिस्टिफाई करना है तो भाई उसके लिए हमें अप्डेटर रहने के जिरूरत है तो इसमें क्या है भाई हाना कॉंसेप्ट वेब 2.0 टूल से लर्निंग जो भी सोचिल मार्केटिंग ब्लोग्स है चार्स है वीडियो कॉन्फरेंसि और इसके अंदर रहने वाले ओपन एजुकेशन और रिसोर्स इस नहीं है तो मतलब कुल मिलाके इसके अंदर हम वो सारी चीज़े जा देगे जो कि कुम्प्यूटर से रिलेटिड है और हमारी टेक्नोलोजी से रिलेटिड है एथिकल इश्यूज ओफी लर्नर्स एटीचर सतर यह सारी चीज़ेगे पर सब्सक्राइब इसके और आपके सामने क्रेस्शन आएगा तो ये सारी चीज़े जो है अब इसके अंदर करने वाले हैं अब आ गया भाई एजुकेशनल मेनेजमेंट एड्मिस्टेशन एंड लीडर्शिप अब सीधी सीधी बात है भाई आप एक बात को समझेगे कि भाई जो एमनेड जिसने किया है अब वो जो स्टूडेन्ट है वो डायरेक्ट जो होता है एक तो यह मैं तो हुआ एक टीचर होता हुआ अपने आपने लीडर होता है उसको मेनेजमेंट करनी आनी चाहिए किसकी क्लास की करनी आनी चाहिए, स्कूल की करनी आनी चाहिए, खरना स्कूल में अगर कोई प्रोब्लम हो जाते है, उसके बारे में आना चाहिए, तो हमें management भी सीख दिये, that's why मैं करूँ कि हमारा जो syllabus है न, वो इतना diverse है, कि मतलब हमारे पास सीखने के लिए सब कुछ है, psychology भी सीख रहे है, economics भी सीख रहे हैं, philosophy भी सीख रहे हैं, सब कुछ हमारे पास सीखने के लिए, तो यहाँ पर हम बात करेंगे, इस unit में, mean to say unit 9 में हम बात करने वाले हैं, management के, management, administration and leadership, इसके हम बात करेंगे, यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर क्या रहेगा, management कैसी, यह भी हमें होटल मेंजमेंट करेंगे, नहीं, educational management, हना, and administration, किस तरीके से करेंगे, वो सारी चीज़ें यहाँ पर रहेंगी, ठीक है, उसके बाद में यहाँ पर क्या है भई, administration में सारा, मतलब खुल बिलाके, इसमें हमारा यह रहने वाल है, हना, quality in education, हना, concept of quality in quality in education, हना, तो इस तरीके से हमारे जो अलग-अलग models हैं, उन सब को लेके हम चलेंगे, ठीक है, देखे, Japanese men of models of change हैं, हना, education inclusive, education जिसमें हम हर बच्चे को include करते हैं, ठीक है, और यह related रहता है, mail link इसके साथ में, special education के साथ में, special child के साथ में, हना, disadvantage बच्चे आजाएंगे, वो सारी चीज़ें इसके अंतरगत रहने वाली हैं, inclusive education में क्या रहेगा, हना, concept, principles, goals, target groups, जो भी diverse learners, including marginalized, देखो, इसके अंतर हैंना, हम केवल orthopedically challenged, VIH, इनको नहीं लेगे, हम केवल, इनको भी लेगे, हना, marginalized groups आ गया, हना, disabilities वाले बच्चे आ गया, सारे आ जाएंगे इसके अंतरगत, हना, evolution of philosophy, inclusive education में, किस थरीके से हमारा evolution हुआ है, ठीक है, अब उस तरे related भई हमारा जो NEP86 है, वो क्या कहता है, ठीक है, उसके बादे भई इसका जो POI आया, वो क्या कहता है, परस्ट में Disabilities Act 1995, ये क्या कहता है, PWD, ठीक है, उसके बादे भई 2016 में RPWD आया, वो क्या कहता है, 21 जो हमारी Disabilities आई है, इसके अंदर, किस में, RPWD, ये जो 21 Disabilities है, इनके बारे में आपको detail में पढ़ना है, क्यों, क्योंकि इनके ओपर बहुत सारे प्रशन पूछी जाते हैं, ठीक है, इनको भी detail में आपको पढ़ना पढ़ेगा, और ये, आपको भी पता है कि आने वाले टाइब में हमें इस चीज क्या आउशकता, पढ़ेगी ही पढ़ेगी, ठीक है, तो भी सर्वशिक्षावियार के point of view से, UNCRPD के point of view से, ठीक है, हाँ, rights of personal disability जेना, convention है, UN का, ठीक है, तो भी इसके point of view से मैं समझना, after that हम करेंगे, भी, ICT moral के point of view से, ठीक है, क्लासिफिकेशन of disability है, ICT के point of view से, भी, हम किस तरीके से उसका प्रियोग कर सकते है, ICT का, इसके अंतरगा, थाना, physical and multiple disabilities आ सकते हैं, positive and prevention of disabilities, मतलब यह हमारा पूरी जो unit रहने वाली है, किस से रेटल रहेगी, अपनी ICT, उससे हम रहेगी, किस से हमारी inclusive education है, चले जी, planning and management of inclusive classroom, भी, किस तरीक कैसे करेंगे, हरा role of parents है, peers है, हरा IEP है, अपना यह देखे, यह हमें हर बच्चे के point of view से बनाना होता है, ठीक है, क्योंकि हर बच्चे की reader लग लग है, तो हम उसका educational plan अलग से बनाएंगे, हर बच्चे का, ठीक है, तो यह रहने वाला अपना barriers and facilitators in inclusive education, भी, क्या-क्या barriers है, हरा, क्या-क्या बाधाय है, और क्या-क्या, चीज़ें ऐसे जो उसको facilitate करती है, facilitate मतला कि उसके लिए सहाया क्या, हरा, तो वो सारी चीज़ें रहेंगी इसके अंदर, हरा, social and educational current status, ethical issues, हरा, यह सारी चीज़ें हम इसके अंदर पढ़ेंगे, research, strategy, inclusive education in India, ठीक है, तो यह हमारी total देखिए, 10 units है, ठीक है, अभी हम इनको एक बार सरसरे तोर पर देखा, कि भई, 10 units में हमारे में क्या-क्या आता है, ठीक है, अब 10 units में अगर हम समझे, तो मैं यह कहूँगा कि कुछ units हमारी बहुत जादा important है, ठीक है, और जो बहुत जादा important हो, जैसे मैंने सबसे पहले क आज के time पे अगर कहें कि trend में कुछ सा चलना तो भही वही unit चल रही है, जिसको हमें बहुतरी तरीके से करना पड़ेगा, ठीक है, तो यह हमारा total जो है, अभी आपने देखा, कि यह हमारी total 10 units है, जो कि अपनी paper 1 की जो 3 units है, paper 1 की 3 units कौनसी-कौनसी एक तो हमारी teaching aptitude वाली, सबसे पहली, ठीक है, उसके बाद में research वाली, ठीक है, research aptitude कौनसी है, जो हमारी cover करेगी, इसमें ICT वाली, ठीक है, यह हमारा तीरों चीजे है, तीरों units है, paper 1 की, वो यहां से cover हो जाएगी, ठीक है, तो यह हमारा जो है, पूरा syllabus था, ठीक है, इसके बारे में हमने आज सरसर इतना सारा पड़ना है, इतना सारा नहीं पड़ना है, थोड़ा थोड़ा ही पड़ना है, एक समय पे, ठीक है, धीरे धीरे करके हम पूरे को cover कर पाएंगी, बड़े ही अच्छे तरीके से, and again, with questions करेंगे, तो हमारे लिए बहुत ज्यादा easy रहेगा, समझना उन चीजों को और examination में भी करना क्योंकि ultimately examination में आने तो questions नहीं है हम बेशक से जितना बड़ी ग्यान रहे तो जितने बड़े gold medalist रहे नहीं लेकिन यदि अगर हमें उस चीज के बारे में यह नहीं पता है कि वह question किस तरीके से जाते हैं उनको किस तरीके से soul किया जाता है तो everything is useless सब कुछ useless है क्योंकि अगर हमारा डेट रही होता है तो फिर हमारा MN का आप को बिदा है कि वह स्कोप नहीं है जो होना चाहिए without net ठीक है net करने से ही भाई उसकी जो हमारी जो net है GRF करने से हमारी क्या होती है अपार संभाव रहे है बढ़ जाती है उसके प्रिटों से ठीक है तो इसी आशा के साथ कि भाई हम ये जो सारे जो ये हैं इनको भाई unit wise लेके चलेगे ठीक है और मेरा ये रहेगा कि हम जो second fourth and seventh unit है उनको हम करेंगे एक साथ सबसे पहले हम first unit करेंगे उसके बाद हम second fourth and seventh unit को क्यों तीनों क्या है interconnected है तो इस तरीके से हम लेके चलेगे इनको धिरे-धिरे सारी units को और कोई बहुत जादा जल्दबाजी नहीं एक बार शुरुवात में जो है थोड़ा सा हम चलेगे चीजों को भी समझके तब हमें चलना है ठीक है तो शुरुवात करेंगे कल यहीं से educational studies ठीक है और educational studies में हम सबसे पहले बात करेंगे सांख्याती हाना सांख्ययोग ठीक है वेदानता, बुद्धिजम, जैनिजम and Islam तो भई यह सारी चीजों के हम बात करेंगे कि भई क्या अलग-लग school of philosophy है ठीक है यहां से हम शुरुवात करेंगे क्या चीजे हैं, क्या नहीं है किस तरीके से हर चीज को with questions हम करना start करेंगे कल से ठीक है तो भई होफ़ुली आपको चीजों को एक बार देखने को भई हमने दूर से थोड़ा सा देखा कि क्या क्या चीजे हैं, टोटल 10 units है, कौन सी कौन सी units है वो हमने देखी उनके अंदर क्या क्या मोटा मोटा सा हमने समझा कि इसके अंदर क्या कुछ आएगा, ठीक है वो हमने देखा है और जो हमारी proper पर जो classes रहेंगे जिसके अंदर हम पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है जिसके अंदर हम चीजों को समझेंगे और आगे उससे related questions भी करेंगे ठीक है, वो हमारा शुरुआत होगी कल से, ठीक है तो इसी आशा के साथ में कि भई आपको चीजे समझ में आई होगी एक बाहर से एक overview देखने को मिला होगा कि भई क्या कुछ है ultimately इसमें ठीक है, तो मिलेगे आपके साथ जल्दी ही कल यही मतलब इसी इस पे, ठीक है मतलब आपके mobile पे ही या आपके laptop पे तो तब तक के लिए थैक यू सुग है विदाइस देट, बाई